Welcome to Agriculturepedia. नमस्कार दोस्तों, agricultureheritage की वीडियो सीरीज में आपका स्वागत है। और आज जो मैं टॉपिक कवर अप करने वाली हूँ उसका टाइटल है indigenous technicalknowledge यानी ITK in plantprotection. दोस्तों, आजकल हम इतने आधुनिक युग में आ गए हैं कि कभी-कभी हम लोग ये सोचने लगे हैं कि, अ, हमें ही सबसे ज़्यादा नॉलेज है या हम लोग से बेटर कुछ और हो नहीं सकता था हमारे, अ, बीते हुए इतिहास में। लेकिन जब हम इतिहास के पन्ने उठा करके देखते हैं तो हमें ये एहसास होता है कि जो हमारे, अ, पूर्वज थे या हमारे जो पहले की जनरेशन्स हैं, उन लोगों ने, अ, जो फार्मिंग के ट्रेडिशंस हैं उसमें जितनी भी प्रॉब्लम्स आती हैं उनको सॉल्व करने के लिए बहुत ही, अ, अपने एक एनवायरनमेंट से रिलेटेड इंडिजिनस कुछ तरीके अपने इजाद किए हुए थे जो कि बहुत ही सस्टेनेबल इन नेचर थे, यानी केमिकल, अ, से कोसों दूर थे वो और हार्मफुल इफ़ेक्ट्स नहीं थे उसके, और एक दूसरे से जो, अ, समन्वय का वातावरण होता है उसको च-, लेकर के चलते हुए उनको बुना गया था। तो indigenous technicalknowledge जिसको हम ITK कहते हैं, ये भी और कुछ नहीं है, ये वो यूनिक ट्रेडिशनल लोकल नॉलेज है। देखिए, लोकल नॉलेज मतलब होता है हर एरिया की, अ, जो, अ, प्रॉब्लम सॉल्व करने का जो तरीका है वो बिल्कुल अलग हो जाएगा, because it will depend on the raw materials which are available in that geographical area. यानी वहाँ के लोगों ने जो इंडिजिनसली अपने पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया को ध्यान में रखते हुए जो भी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस निकाले, उन सब का जो निचोड़ है उसको हम indigenous technicalknowledge कहते हैं। अब ये जो indigenous technicalknowledge है ये एक कम्युनिटी ओरिएंटेड नॉलेज होती है जो कि टाइम एंड टेस्टेड है and over the years develop हुई है on the basis of human experiences on mass scale, और ये डायनामिक रही है, ये चेंज होती रही है, लेकिन ये कारगर सिद्ध हुई है ओवर द ईयर्स। और इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा अडेप्टेबिलिटी है टू लोकल कल्चर, वहाँ का एनवायरनमेंट, और मैक्सिमम प्रॉफिट है और मिनिमम रिस्क है। और इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये चाहती है कि किसी भी तरीके से आज का जो यूथ है उसको ITK पढ़वाया जाए और उसको प्राउड फील करवाया जाए अपनी रिच कल्चरल हेरिटेज का, जो हमारे कंट्री में अलग-अलग रीजन्स जो हैं, ज्योग्राफिकल रीजन्स हैं, टोपोलॉजिकल रीजन्स हैं, अ, कम्युनल रीजन्स हैं, तो उनके हिसाब से जो अलग-अलग टेक्निक्स, वहाँ के लोकल कम्युनिटी ने बनाई है उसको किसी भी तरीके से बच्चों को पहुँचाया जाए। और ये जो नॉलेज है ये बहुत ही wide range of subject related to agriculture इसको कवर अप करती है, right from the crop production till livestock rearing, या फिर नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट कहिए, या फिर खाना बनाने की विधि हो जिसको हम फूड प्रिपरेशंस कहते हैं, या प्रिजर्व करना हो खाना, या फिर हेल्थ केयर से रिलेटेड हो जैसे कि आयुर्वेदा है उसके अंदर जड़ी बूटियाँ जो हैं उसको किस तरीके से ह्यूमन हेल्थ से जोड़ा गया है, या फिर इंसेक्ट पेस्ट मैनेजमेंट हो, या फिर कोई और एलाइड फील्ड हो एग्रीकल्चर की। अब ये जो यूज़ है नॉन केमिकल मेथड्स का for pest control, crop protection, disease control, ये बहुत ही इंपॉर्टेंस गेन किए चला जा रहा है, इंडिया ही नहीं पूरे वर्ल्ड के अंदर, क्योंकि ये जो इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट स्ट्रैटेजीज हैं ये डेवलप की गई हैं और प्रमोट की गई थी बाय लोकल पीपल ऑल्सो, और अब जो है गवर्नमेंट भी इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा सहयोग दे रही है। ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है ये प्लांट एक्सट्रैक्ट बेस्ड है और नेचुरल सिस्टम है एक। तो अगर हम भी अपना एफर्ट डालें towards the production of ITK based products on small scale cottage industries, तो ये एक बहुत ही इकोनॉमिकली वाइबल ऑप्शन हो सकता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए, which will be very eco friendly. जैसे पेस्टिसाइड्स हैं या इंसेक्टिसाइड्स हैं, अगर हम इको फ्रेंडली पेस्टिसाइड्स इंसेक्टिसाइड्स बनाएंगे, यूज़ करेंगे, तो ऑब्वियसली हमारे वातावरण को भी बहुत ही कम नुकसान होगा। और बच्चों में एक जो एंटरप्रेन्योरशिप की भावना है वातावरण को ध्यान में रखते हुए, उसका विकास होगा। तो अब हम सीधे मुद्दे पर आते हैं जिसके अंदर मैं कवर अप करूंगी ITK and plant disease control. देखिए दोस्तों, अभी मैंने बताया कि ITK बहुत सारे सब्जेक्ट्स को कवर अप करता है और धीरे-धीरे मैं ITK के जो फॉर्मूलेज हैं या जितनी नॉलेज है इन डिफरेंट फील्ड्स, उस पर मैं आपके साथ वीडियो शेयर करूंगी। लेकिन आज का जो वीडियो है वो टोटली समर्पित है प्लांट डिजीज कंट्रोल या फिर पेस्ट कंट्रोल के ऊपर। तो जो हमारा ट्रेडिशनल सिस्टम है क्रॉप प्रोटेक्शन का, जो हमारे फार्मर्स ने लर्न किया है with the long association with the land, वहाँ की फ्लोरा, वहाँ का फौना, फ्लोरा मतलब हुआ जितने भी पौधे हैं वहाँ के उस एरिया के, फौना मतलब जितने भी जंतु हैं, जानवर हैं, छोटे-छोटे चूहे या एनिमल किंगडम के जितने भी मेंबर्स हैं वो सब फौना में आएंगे।
तो उनको एक इको फ्रेंडली बेस्ड सिस्टम के द्वारा, सूटेबल कल्चरल प्रैक्टिसेस के द्वारा या फिर जुडिशियस रोटेशन ऑफ क्रॉप्स के द्वारा हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो देखिए कल्चरल प्रैक्टिसेस ऐसी प्रैक्टिसेस होती हैं जिसमें आप केमिकल यूज़ नहीं करते हो, आप कोई भी रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी नहीं यूज़ करते हो, सिर्फ आप जो पेस्ट की लाइफ साइकिल है या जो डिजीज़ की लाइफ साइकिल है उसको एक तरीके से उसमें ब्रेक कर देते हो ताकि वो पेस्ट आगे अपना इनोकुलम डिसेमिनेट ना कर पाए। तो बहुत सारे ऐसे तरीके हैं, एक एक करके हम पढ़ेंगे। जैसे बहुत सारे फार्मर्स फ्रेश काउ डंग, जो गाय का गोबर होता है, वो मिर्च के कॉलर रीजन पे लगा देते हैं, जिससे कि फंगल डिजीजेस जैसे कि डैम्पिंग ऑफ या फिर डाई बैक डिजीज़ ये सब नहीं होती हैं। और अगर कभी-कभी जो सॉइल बॉर्न डिजीज़ होती हैं, सॉइल बॉर्न डिजीज़ कौन सी हुई, जो जिनका पैथोजन सॉइल में रहता है, तो जैसे कि रूट रॉट है या कॉलर रॉट है, तो उसको आप कंट्रोल करने के लिए कैस्टर केक, करंज केक और नीम केक, इनको आप सॉइल में मिला सकते हैं और फिर उसमें आप अपनी क्रॉप ले सकते हैं, तो काफ़ी हद तक सॉइल बॉर्न डिजीज़ पे रोकथाम लग जाती है। इसी तरीके से कैजुअरीना की जो लीव्स होती हैं उनको आप अगर लगभग 20 मिनट तक पानी में बॉईल करके फिर उस पानी को ठंडा करके उस सॉल्यूशन को फिल्टर करके इस एक्सट्रैक्ट को अगर आप स्प्रे करते हैं प्लांट्स के ऊपर, तो बहुत सारी बैक्टीरियल और फंगल डिजीजेस से छुटकारा पाया जा सकता है। इसके अलावा अगर आप फ्रेश लीव्स ऑफ पपाया पानी में अगर डाल के रख देते हैं ओवरनाइट और उसके बाद सुबह उसको फिल्टर करके उसका डाइल्यूटेड सॉल्यूशन बना के साबुन के सॉल्यूशन के साथ अगर आप इसको स्प्रे करें तो जो ब्राउन स्पॉट डिजीज़ है राइस की, उसको कंट्रोल करने में मदद मिलती है। सिमिलरली uh, बहुत सारी जो सोलेनेशियस वेजिटेबल क्रॉप्स होती हैं, सोलेनेशियस हुआ आपका बैंगन की जो फैमिली होती है, इसकी जितनी भी वेजिटेबल क्रॉप्स हैं उनमें अगर बैक्टीरियल डिजीज़ लग जाती है तो हम क्या करते हैं कि सोलेनेशियस वेजिटेबल क्रॉप लेने के बाद उसमें गेंदे की खेती कर ली जाती है। अब देखिए इसका क्या तोड़ है कि जो भी आपके पेस्ट या फिर disease which are very specific to Solanaceous family, वो मैरीगोल्ड की फैमिली पे अटैक नहीं करेंगे। तो आपने बीच में एक ब्रेक दे दिया है। अब अगर उस पैथोजन को होस्ट नहीं मिल रहा है और उसमें इतने अच्छे इफेक्टिव मेजर्स नहीं लिए हैं अपने आप को सर्वाइव करने के लिए इन द नॉन सीजन, तो वो पैथोजन वहीं पे मर जाता है और बहुत हद तक आपको बैक्टीरियल डिजीज़ कंट्रोल करने में हेल्प मिलती है। सिमिलरली अकेशिया कैटेचू की जो पत्ती होती है जिसको हम कैर भी कहते हैं, उसकी पत्तियों को अगर पानी के चैनल में डाल देते हैं जो इरिगेशन के लिए काम में आ रहा है, तो brown spot disease of rice को रोकथाम करने में मदद मिलती है।
अब देखिए, एक मेथड बहुत ही इंपॉर्टेंट है इंसेक्ट पेस्ट को मैनेज करने में, और वो है राख जो होती है, जिसको हम ऐश भी कहते हैं। अगर उसको हम स्प्रिंकल कर देते हैं वेजिटेबल क्रॉप्स के ऊपर, जैसे कि अनियन, ओकरा यानी भिंडी, ब्रिंजल यानी बैंगन, टोमेटो यानी टमाटर, क्यूकम्बर यानी खीरा, और तो बहुत सारे इस तरीके के जो वेजिटेबल क्रॉप्स हैं उनके इंसेक्ट पेस्ट के रोकथाम में मदद मिलती है। क्योंकि क्या होता है कि जो भी आपके पेस्ट हैं, जैसे कि बीटल्स हैं या लीफ डिफोलिएटिंग इंसेक्ट्स हैं या लीफ माइनर्स, थ्रिप्स, एफिड्स हैं, इन सबको जो ऐश का जो आप स्प्रिंकल करेंगे तो वो ऐश एक डिटर्जेंट का काम करती है। और ये जितने भी इंसेक्ट पेस्ट्स हैं ये सब सकिंग टाइप्स इंसेक्ट्स हैं, यानी ये प्लांट के सैप को च्यू करते हैं और सक करते हैं। तो इनको जो ऐश है वो अच्छा नहीं लगता है, तो ऑब्वियसली ये वहाँ पे अटैक नहीं करते हैं और इनको दिक्कत होती है उन प्लांट पार्ट्स को च्यू करने में जहाँ पे भी ऐश लगी हुई होती है। तो इसीलिए एक बहुत ही कारगर मेथड सिद्ध होता है। और इसी के साथ साथ कई बार ये भी देखा गया है, जैसे कि bunchy top disease in chillies को प्रिवेंट करने में अगर आप ऐश को डस्ट करेंगे और जो आपका लेदर होता है, टैनिंग टैनरी होती है, वहाँ का जो लिक्विड वेस्ट है उसको अगर आप स्प्रे करते हैं तो बंची टॉप डिजीज़ में काफ़ी उसको कंट्रोल करने में बहुत मदद मिलती है। दोस्तों, मैं बहुत ही कॉमन मेथड्स अलग-अलग क्रॉप्स में जो यूज़ किए जाते हैं हमारे लोकल एरियाज़ में, उनके बारे में जिक्र करूंगी। जैसे सबसे पहले हम लेंगे management of insect pest in mustard crops. Mustard हुई सरसों की खेती और इसी की फैमिली के जो और भी मेंबर्स हैं उन सबको अगर आपको इंसेक्ट पेस्ट मैनेज करना है तो ग्वार पाठा और टोबैको यानी तंबाकू और नीम और अरीठा, इन सब की जो एक्सट्रैक्ट होता है जो कि हमें कभी-कभी लीफ डिकॉक्शन से मिलता है या फिर अगर हम पाउडर एक्सट्रैक्ट लेते हैं और इसके एक्सट्रैक्ट को हम डाइल्यूट कर देते हैं जब पानी में, और उस पानी को हम जब स्प्रे करते हैं मस्टर्ड क्रॉप के ऊपर at the interval of two to three weeks, तो हमें मस्टर्ड क्रॉप्स के इंसेक्ट पेस्ट को रोकथाम करने में बहुत मदद मिलती है। और ये जो तरीका है it is practised throughout the hilly areas of Mandi district in Himachal Pradesh. तो देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया था कि बहुत सारी अलग-अलग क्रॉप्स हैं और उनके सेम इंसेक्ट पेस्ट के लिए आप अलग-अलग सॉल्यूशन यूज़ में ले सकते हैं, क्योंकि वो जो सॉल्यूशंस हैं वो depending on the geographical area, वहाँ का जो रॉ मटेरियल है आपको क्या मिल रहा है और वहाँ के लोकल लोगों ने जो नॉलेज डेवलप की है उस पर ये चीज़ें बेस्ड होती हैं। तो आप एक ही चीज़ को फिक्स करने के लिए अलग अलग मेथड्स यूज़ कर सकते हैं। सिमिलरली बहुत सारी जगह ये देखा गया है कि अगर आपको इंसेक्ट पेस्ट को मैनेज करना है तो काव का जो यूरिन है, जिसको हम गौमूत्र कहते हैं, उसके साथ निर्गुंडी जो है उसका पाउडर और हींग, इन सबको अगर आप मिला करके वीट की खेती में उसकी क्रॉप्स पर अगर आप उसको छिड़काव करते हैं तो आपको वीट के इंसेक्ट पेस्ट को मैनेज करने में बहुत मदद मिलती है। और ये स्पेशली जितनी भी सोइंग सीजन्स होते हैं, या तो अर्ली या नॉर्मल या late sowing seasons of wheat and paddy crops, उन सब में बहुत ही इफेक्टिव होता है। और it is very popularly practised in most of the hilly mountain villages of Shimla, जैसे कि आपके हिमाचल प्रदेश में जितने भी एरियाज़ हैं वहाँ पे इस जो मेथड को बहुत इजीली प्रैक्टिस किया जा सकता है और बहुत ही पॉपुलर है ये वहाँ के एरिया में। सिमिलरली अगर आपको पॉड बोरर्स जो कि चने के खेत में लगते हैं उसको मैनेज करना है तो बहुत ही कारगर तरीका होता है लस्सी, जिसको आप वे कहते हैं, उसमें ग्वार पाठा जिसको हम एलो बारबेडेंसिस कहते हैं, और साथ में हम यूज़ करते हैं तंबाकू। तो अगर इन तीनों का जो मिक्सचर है इसको आप जो सोल्यूशन है उसको फिल्टर करते हैं और उसको स्प्रे करते हैं फिल्ट्रेट को over the infested crop at an interval of two to three weeks, तो पॉड बोरर से बहुत हद तक निजात पाई जा सकती है चने के खेत में। सिमिलरली पैडी इंसेक्ट पेस्ट्स होते हैं, उनको मैनेज करना बहुत ही आसान है विद the help of निर्गुंडी, जिसको हम सिंधुवारा या इंद्राणी भी कहते हैं और जिसका साइंटिफिक नेम है वाइटेक्स नेगुंडो। तो फार्मर्स जनरली क्या करते हैं कि जो ब्रूम बनाते हैं जिससे कि पैडी फील्ड को स्वीप किया जाता है, जो झाड़ू लगाई जाती है, वो यूज़ करते हैं with the branches of Vitex negundo. तो ये जो निर्गुंडी का पौधा होता है, इसकी पत्तियों में, इसके तने में ऐसा माना गया है कि इंसेक्टिसाइड की तरह ये एक्ट करता है और साथ ही साथ पैडी की ग्रोथ को भी इन्हेंस करता है। और ये प्रैक्टिस हिमाचल प्रदेश में बहुत ही पॉपुलरली यूज़ की जाती है। और इसके अंदर चार किलोग्राम टबैको की लीव्स और ट्विग्स जो हैं, जो उसकी छोटी छोटी टहनियाँ होती हैं, उसको 40 लीटर पानी में 40 मिनट तक के लिए बॉईल किया जाता है, फिर कूल किया जाता है और उसके बाद एक किलो सोप पाउडर में मिक्स करके इस सॉल्यूशन को तैयार किया जाता है और उसको सात से आठ बार डाइल्यूट करके स्प्रे करते हैं to control aphids and white flies in citrus plants. और सिमिलरली राइस सीडलिंग्स जो रेज की जाती हैं seed treated with extract of neem kernel से, वो लीफ हॉपर के लिए ऑटोमेटिकली रेजिस्टेंट हो जाती हैं। इसी तरीके से मैंगो ट्री के अंदर अगर शूट बोरर का इन्फेस्टेशन को प्रिवेंट करना है तो कॉमन सॉल्ट जिसे हम NaCl कहते हैं उसको हम मिक्स कर देते हैं मिट्टी के अंदर near the collar region of the tree और इस तरीके से हम शूट बोरर से निजात पा सकते हैं। अगर मैंगो के अंदर शूट बोरर है और बार्क ईटर भी है तो जैगरी यानी गुड़ को जो होल्स होते हैं वहाँ पे प्लेस किया जाता है जिससे कि दूसरे प्रेडेटर्स आएँ, अट्रैक्ट होएं और वो प्रेडेटर्स आकर के उन इंसेक्ट्स को जो होल्स के अंदर प्रेजेंट हैं उनको खा जाएं। तो देखिए दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, वही यहाँ पे पॉलिसी अप्लाई गई की गई है। सिमिलरली जो होल्स हैं अगर आपको पता है कि उसके अंदर शूट बोरर है या बार्क ईटर है तो वहाँ पे केरोसिन को या पेट्रोल को पोर कर सकते हैं जिससे कि जो एयर होती है एयर को कट आउट कर देता है केरोसिन या पेट्रोल और उसको श्वास लेने में तकलीफ होती है जो इंसेक्ट है और वो मर जाता है। और इसी तरीके से एक लीटर एक्सट्रैक्ट बनाया जाता है of equal quantity of crushed green chillies and garlic. तो हरी मिर्च और लहसुन दोनों को इक्वल क्वांटिटीज़ में लेकर के मिक्स करके और स्प्रे किया जाता है क्रॉप्स पे टू कंट्रोल एफिड्स। इसी तरीके से जो कैलोट्रोपिस की लीव्स होती हैं उसको पानी में सॉल्यूशन बना करके उसका और लीफ सकिंग पेस्ट को कंट्रोल किया जा सकता है। इसी तरीके से स्टेम बोरर को भी मैनेज किया जा सकता है with the help of tobacco waste and soap solution और इस सॉल्यूशन को आप डाइल्यूट कर देते हैं और स्प्रे करते हैं क्रॉप्स पे तो स्टेम बोरर से निजात मिल पाती है। तो आ, उसके अलावा अगर आप तुलसी का सॉल्यूशन बनाते हैं एक लीटर पानी में और साथ ही साथ उसके अंदर सोप सॉल्यूशन मिला देते हैं और इस सॉल्यूशन से अगर आप स्प्रे करते हैं क्रॉप्स पे तो आपको aphid, army worm, red cotton bug, mosquito इन सबसे निजात मिल सकती है। तो अभी तक तो मैंने आपसे शेयर किया जितने भी तरीके हम plantprotection में यूज़ करते थे, जितने भी कॉमन पेस्ट होते हैं, एफिड्स हैं, लीफ बोरर है, स्टेम बोरर है, बार्क ईटर है। तो देखिए बहुत ही कॉमन से आपने रॉ मटेरियल्स देखे होंगे जैसे कि लहसुन, नीम, करंज केक या फिर कैलोट्रोपिस या जैगरी।
या ऐश, तो इन सबको, इन सब के अंदर इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टीज़ होती हैं या फिर ये एक बैरियर सा बना देते हैं इंसेक्ट और होस्ट के बीच में, जिससे कि इंसेक्ट अपने होस्ट पे अटैक नहीं कर पाता है। अब हम बात करेंगे दोस्तों, हम किस तरीके से स्टोर्ड ग्रेन पेस्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। तो देखिए, जितना नुकसान खेत में क्रॉप्स को होता है उतना ही नुकसान स्टोरेज के टाइम भी हो सकता है और होता ही है जनरली। तो अगर हमको safe storage of food grains करना है तो बहुत सारी जगह जैसे कि राजस्थान में गार्लिक की लीव्स यानी जो लहसुन है उसकी पत्तियाँ बीच-बीच में रख दी जाती हैं, क्योंकि ये एक अजीब सी महक छोड़ती हैं जिससे कि इंसेक्ट पेस्ट रिपेल होते हैं और वहाँ पे नहीं आते हैं। सिमिलरली अगर आपको पल्स के सीड्स यानी दलहन जो है उसके बीजों को बहुत टाइम के लिए प्रिजर्व करना है तो आप निर्गुंडी की लीव्स को उनके बीच में रख सकते हैं। एक बहुत ही कॉमन प्रैक्टिस होती है जो कि हमारे घरों में भी होती है, इवन मेरे घर में भी मैं ये प्रैक्टिस करती हूँ कि अगर मुझे वीट या राइस को बहुत टाइम तक स्टोर करना है तो बीच-बीच में एक-एक लेयर नीम की पत्तियों की मैं बिछाती चली जाती हूँ। और अगर आपको मिल्ड चिकपी, ग्रीन ग्राम और दूसरे जो पल्सेस हैं उनको स्टोर करना है तो जनरली बहुत सारे लोग उसको मस्टर्ड ऑयल की एक छोटी सी परत उसके ऊपर लगा देते हैं तो इंसेक्ट पेस्ट उस पर जल्दी नहीं लगते हैं। इसी तरीके से जो ग्रीन ग्राम है यानी हरा मूंग है वो इंसेक्ट पेस्ट इन्फेस्टेशन से फ्री कर सकते हो आप अगर आप उसमें एक परसेंट नीम लीफ पाउडर मिला दो। इसी तरीके से एकोरिस कैलेमस जिसको हम बाजे का पाउडर कहते हैं उसके उसको आप बीज के साथ मिला देते हो in the ratio of one is to ten और ये हेल्प करता है स्टोर्ड पेस्ट से प्रिवेंट करने में। दोस्तों अभी तक हमने देखा कि हम किस तरीके से स्टोर्ड ग्रेन्स को पेस्ट से कंट्रोल कर सकते हैं। अब मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही वंडरफुल स्ट्रक्चर्स जो कि बिल्कुल लोकली मेड थे, हमारे जो पूर्वज थे, हमारे जो पुरानी पीढ़ियाँ थी, उन लोगों ने किस तरीके से मिट्टी को लेके या फिर बैम्बू को लेकर के या पत्तियों को लेकर के या जो भी उनको रॉ मटेरियल मिला उसको लेकर के उन्होंने स्टोरेज स्ट्रक्चर्स बनाए और वो इतने टेक्निकली साउंड स्टोरेज स्ट्रक्चर्स हैं कि उनको उनमें स्टोर करना बहुत ही आसान होता है ग्रेन्स को। तो ये देखिए आप पिक में देख पा रहे हैं कि हंड्रेड परसेंट विमेन ज़्यादातर राजस्थान में ट्रेडिशनल स्टोरेज स्ट्रक्चर्स यूज़ करती हैं, जैसे कि मड बिन्स यानी मिट्टी का जो डस्टबिन होता है या एक बॉक्स जैसा होता है, या स्टोन का बिन यानी पत्थर का बिन, या फिर बैम्बू बिन्स फॉर स्टोरेज। और मिट्टी या पत्थर या बैम्बू ये एक लेयर बनाता है between the stored grains and the pests. और बहुत सारी जगह पर जो ग्रेन्स हैं उनको डिसइंफेक्ट किया जाता है with the smoke of cow dung cake and neem leaves, यानी कि गोबर के जो उपले बनते हैं और जो नीम लीव्स होती हैं उनको साथ में मिला के जलाया जाता है और वो जो धुआं होता है उससे ग्रेन्स को ट्रीट किया जाता है। देखिए आप पिक में जो नीचे देख पा रहे हैं, अरुणाचल प्रदेश में majority of farmers they store their food grains and meat near the kitchen where the smoke of burning fire would penetrates, यानी धुएं से वो इंसेक्ट पेस्ट को अलग करते हैं। और ये जो टोकरी आपको दिखाई दे रही है ये निशी ट्राइब है एक अरुणाचल प्रदेश का, वो रैट ट्रैप को यूज करता है जिसको हम गुरुंग कहते हैं। ये जो ट्रैप है it is made up of thin bamboo with long internodes. अब ये देख रहे हैं आप जो पहली पिक है ये गारो ट्राइब्स जो हैं मेघालय के, ये यूज़ करते हैं जो थैच ग्रास होती है उसको और बैम्बू और वुडन पोल्स, इनको मिलाकर के ये इस तरीके का एक स्ट्रक्चर, एक कमरा तैयार करते हैं और उसके अंदर ग्रेन को स्टोर करते हैं। सिमिलरली राइट साइड में जो आप देख रहे हैं ये एक ग्रेनरी है जिसको हम नाहू कहते हैं और ये रैट प्रूफ स्टोरेज ग्रेनरी है और ये जनरली अरुणाचल प्रदेश के आदि ट्राइब्स अपने विलेज के एक कॉर्नर में बना लेते हैं। अब इसके अंदर चूहा अंदर नहीं घुस सकता है, जो कि एक बहुत ही बड़ा पेस्ट होता है बहुत सारे ग्रेन्स का। तो अभी तक हमने देखा कि कौन-कौन से ट्रेडिशनल स्ट्रक्चर्स हैं to preserve the grains, to store the grains in a very eco friendly manner. तो अभी हम देखेंगे कि ऐसे कौन से दूसरे तरीके फार्मर्स यूज़ करते हैं फॉर their crop protection, जो कि बहुत ही इको फ्रेंडली फ्रेंडली एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे पैडी के बारे में। पैडी मतलब होता है राइस, और राइस के अंदर क्या-क्या हम लोग कल्चरल प्रैक्टिसेस यूज़ कर सकते हैं। तो पहला है trimming the field bunds to control weeds, pest, disease and rats, यानी आप ट्रिम कर देंगे तो रास्ता आपने रोक दिया है तो अब रैट नहीं आ पाएगा। दूसरा तरीका होता है integrating allied enterprises like poultry and fish. तो उससे क्या होता है कि जो ड्रॉपलिंग्स होती हैं पोल्ट्री की, they can be used as manure for crops and feed for fish. और अगर आप जो पैडी की सीडलिंग है उसकी जो टिप है उसको आप क्लिप कर देंगे तो स्टेम बोरर नहीं लगता है। और कभी-कभी क्या करते हैं फार्मर्स जो पैडी सीड्स हैं उनको इमर्स कर देते हैं कॉमन सॉल्ट सॉल्यूशन में, और कॉफ़ी बनाते हैं और डिजीज्ड सीड्स क्या होते हैं वो फ्लोट कर जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए प्रिंसिपल चल रहा है ऑस्मो रेगुलेशन का। जब पानी जो है वो उसके अंदर नमक आप बहुत सारा डाल देंगे तो उसकी जो डेंसिटी है वो बढ़ जाएगी। अब जो डिजीज सीड्स है वो फ्लोट कर जाएंगे, जो कि इजीली आप रिमूव कर सकते हैं, और जो नीचे बैठ गए हैं भारी बीज वो आप सोइंग के लिए यूज़ कर लेते हैं। इसी तरीके से अगर आप सुअर की जो मैन्योर है वो आप ten days after planting of rice अगर आप डालते हैं तो बहुत ही हाई यील्ड मिलती है। और जो मदार का पौधा होता है उसकी अगर आप ग्रीन लीफ मैन्योर बनाते हैं तो राइस की नर्सरी फील्ड में थ्रिप्स के अटैक से बहुत ही राहत मिलती है। सिमिलरली केसिया का यूज़ किया जाता है टू कंट्रोल इंसेक्ट इंसिडेंसेस, और आप केसिया के साथ ग्रीन लीफ मैन्योर भी बना सकते हैं। अब ये जो एक पौधा है नेक्स्ट जो मैं बताने वाली हूँ, जिसको सिंधुवर या नोची कहते हैं या इंद्राणी कहते हैं या निर्गुंडी का पौधा कहते हैं, ये बहुत ही कारगर सिद्ध होता है as green leaf manure as well as preventing the insect pest. इसके अलावा uh, पंचकव्यम, ये पंचकव्यम मतलब होता है इसमें पांच चीज़ें मिक्स करते हैं, जिसे हम एफ वाई एम सोल्यूशन यानी फार्म यार्ड मैन्योर सोल्यूशन, उसके अंदर हम गौमूत्र मिलाते हैं, दूध मिलाते हैं, दही मिलाते हैं और घी मिलाते हैं। अब जो ये मिक्सचर है आपके पांच चीज़ों का, ये यूज़ किया जाता है to control pest and diseases, और ये ग्रोथ इंड्यूसर का भी काम करता है। सिमिलरली अगर आप ग्रीन मैन्योर जैसे कि सस्बेनिया या ढेंचा जिसे कहते हैं, या फिर वाइल्ड इंडिगो अगर आप रेज करते हैं और उसको प्लॉ कर देते हैं in the field at the time of flowering, तो उससे वीड की पॉपुलेशन में बहुत निजात मिलती है। देखिए वीड दो तीन तरीके से आपको नुकसान करता है। एक तो वो कॉम्पीट करता है आपके प्लांट्स के साथ for sunlight, for nutrients, for water. दूसरा, वो मिक्सिंग अगर हो जाएगी वीड की आपके मेन क्रॉप के साथ, जो तो आपका जो क्वालिटी है मेन क्रॉप की वो रिड्यूस हो जाएगी। नेक्स्ट एक और तरीका होता है जहाँ पे वीड बहुत ही हार्मफुल इफेक्ट छोड़ता है, और वो होता है it acts as alternate host for the pathogen, यानी पैथोजन का अगर मेन होस्ट आपकी क्रॉप है तो हार्वेस्टिंग के बाद अगर क्रॉप नहीं मिल रही है तो कहीं ना कहीं हम पैथोजन पे रोकथाम कर सकते हैं। लेकिन वहीं अगर उसको वीड मिल गई तो जो पैथोजन है वो आपके होस्ट को छोड़ के जब वीड के ऊपर चला जाएगा और जब उसको फिर से फेवरेबल कंडीशंस मिलेंगी तो वीड को छोड़ के अगेन आपकी मेन क्रॉप पर आ जाएगा। तो एक तरीके से वीड जो है उसको शरण दे रही है अपने अंदर कि वो अपने आप को डिसेमिनेट कर पाए। इसलिए वीड्स को निकालना बहुत ही ज़रूरी होता है। सिमिलरली अगर हम सन हेम्प, जिसको क्रोटलेरिया जुनशिया कहते हैं, या फिर ढेंचा, ये हम कल्टीवेट करते हैं तो हमें बहुत ही मदद मिलती है नट ग्रास वीड को कंट्रोल करने में गर्मियों के दिनों में। अगर हम नीम केक को अप्लाई करते हैं एज बेसल मैन्योर तो बहुत सारे क्रॉप्स में ब्राउन प्लांट हॉपर इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। सिमिलरली नीम ऑयल को अगर हम पंगम, जिसको पोंगैमिया ग्लाब्रा ऑयल कहते हैं, इनके साथ मिक्स करते हैं वन इस टू वन के रेशो में और इसको अगर हम स्प्रे करते हैं तो लीफ फोल्डर को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। नीम का एक और बेनिफिट होता है कि नीम केक को अगर इरिगेशन वाटर के अंदर डाल दिया जाए और फिर उस पानी से इरिगेशन किया जाए तो स्टेम बोरर, लीफ फोल्डर, इन सबको कंट्रोल करने में बहुत मदद मिलती है। सिमिलरली बर्ड्स एक बहुत टेरिफाइंग पेस्ट हो जाती हैं कभी-कभी क्रॉप्स में, जैसे कि डक्स या स्पैरोज, क्योंकि आ, ये जो बर्ड्स होती हैं ये आपके उसके फ्लावर्स में से बीज खा जाती हैं। तो अगर जो फील्ड है राइस की उसके कॉर्नर पे पोल्स को डाल दिया जाए और वहाँ उसके बीच में हम आ, एक धागा सा लगा दें चमचमाता हुआ, या फिर एक स्ट्रिंग बाँध दें और उसमें से जिसमें से नॉइज़ हो अगर विंड चले तो वो स्केयर कर देती है या बर्ड्स उससे डर जाती हैं और हमारे डैमेज होने से बचाव मिलता है। नीम ऑयल को अगर आप मिक्स कर दें पानी में और उसको आप राइस पर स्प्रे करें तो स्टेम बोरर से निजात मिलती है। इसी तरह से नीम केक तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, neem oil, neem cake, neem in in any sense अगर आप यूज़ करते हैं तो बहुत सारे इंसेक्ट्स पेस्ट से निजात मिल जाती है। अब हम बात करेंगे स्टेम बोरर की। अगर स्टेम बोरर पे हम ऐश डाल देते हैं, डस्टिंग करते हैं, जैसे कि राख डाल दी, तो बहुत हद तक स्टेम बोरर से भी निजात मिल जाती है। और टबैको बहुत ज़्यादा कारगर सिद्ध होता है। Tobacco, cow urine, neem oil, इन सब का डिकॉन डिकॉक्शन अगर हम बना देते हैं और उसको स्प्रे करते हैं तो लीफ हॉपर है या फिर बहुत सारे सकिंग पेस्ट इन्फेस्टेशंस हैं, उनको रोकने में हमें मदद मिल जाती है। सिमिलरली एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रॉ मटेरियल मिलता है हमको, कोकोनट मिल्क, यानी अगर नारियल के दूध को और बटर मिल्क को, बटर मिल्क मतलब हुआ छाछ, तो अगर नारियल के दूध को छाछ के साथ मिला करके स्प्रे करते हैं तो ये एक ग्रोथ रेगुलेटर की तरह एक्ट करता है, पेस्ट रेपेलेंट की तरह एक्ट करता है, क्योंकि इसमें से एक अजीब सी महक आती है और फंगल डिजीजेस को के लिए रेजिस्टेंस प्रोड्यूस करता है और फ्लावरिंग को भी इंड्यूस करता है।
अगर हम निर्गुंडी की लीव्स को मड पॉट्स के अंदर रख देते हैं, साइड में एक लेयर बना देते हैं और फिर उसके अंदर हम स्टोर करते हैं किसी भी ग्रेन को, तो बहुत हद तक इंसेक्ट पेस्ट से निजात मिल जाती है। और कभी-कभी ये भी देखा गया है कि अगर हमें पैडी को किसी कमरे में स्टोर करना है, धान को किसी कमरे में स्टोर करना है, तो नीचे सबसे पहले जो फर्श है उस पर काव डंग के सॉल्यूशन की एक लेयरिंग कर दी जाती है, ताकि नीचे से जैसे दीमक है या जो धरती में से निकलते हैं छोटे-छोटे आपके कीड़े, उनके उनके और ग्रेन्स के बीच में एक लेयर आ जाती है काव डंग की, तो बहुत हद तक आपको सॉइल बॉन्ड या जो धरती के अंदर से जो पेस्ट आते हैं उससे निजात मिल जाती है। सिमिलरली अगर हम पैडी सीड्स को हार्वेस्टिंग के बाद सन ड्राई कर देते हैं दो दिन के लिए और फिर शेड ड्राई कर देते हैं बीच में एक दिन के लिए, तो मॉइस्चर कंटेंट हट जाता है, जिससे कि स्टोरेज पेस्ट में हमें बहुत मदद मिल जाती है। एक बहुत ही ट्रेडिशनल स्टोरेज डिवाइस होता है जिसको हम पटयम कहते हैं, वो ट्रेडिशनली यूज़ होता है राइस को स्टोर करने में, जिससे कि पेस्ट अटैक को हम अवॉइड कर सकें। तो दोस्तों अभी जो आपने आज इस वीडियो में देखा तो आपको एहसास हो गया होगा कि हमारा जो indigenous technicalknowledge का जो बैंक है वो कितना रिच है, और इसी नॉलेज को मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। बहुत ही ईजी मेथड्स यूज़ किए हैं हमारे पुराने जो हमारे फार्मर्स थे उन लोगों ने, और बहुत ही सस्ते मेथड्स हैं, बहुत इजी मेथड्स हैं और बहुत इफ़ेक्टिव मेथड्स हैं, और मैक्सिमम प्रॉफिट है और मिनिमम रिस्क है। जो, जो एक टर्म आजकल चल रहा है sustainableagriculture, तो उसके अंदर हम केमिकल यूज़ कम से कम करना चाहते हैं। तो ये जो मेथड्स हैं along with some chemical fertilizers, they can go a very long way in increasing the production of crop. हम यील्ड को बढ़ा सकते हैं, हम इंसेक्ट पेस्ट को मैनेज कर सकते हैं अपने दम पे, और इसी तरीके से अब हम एक बहुत इको फ्रेंडली एनवायरनमेंट अपने आगे वाली पीढ़ी को दे सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, इसके कंटेंट्स पसंद आए हों, तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, इस पे कमेंट्स डालिए और मुझे बताइए कि आप आगे कौन-कौन से टॉपिक्स पे मेरे वीडियो देखना चाहते हैं। और मेरे चैनल के आगे के कंटेंट्स को जानते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशंस जानने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।